Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे एक ऐसे स्टॉक की जिसको कहा जाता है इंडियन शेयर मार्केट में King Of Dividend. मतलब अगर आप देखो और तलाशो कि ऐसा स्टॉक जो कंसिस्टेंट, मतलब कंसिस्टेंसी पांच साल, चार साल, आठ साल इस तरीके से कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि एक बार उसने Dividend दे दिया, दो बार Dividend दे दिया, ऐसा नहीं। रेगुलर Dividend देता हो और इतना Dividend देता हो कि आपके जो Fixed Deposit का रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है उससे भी ज्यादा। समझ रहे हो इस बात को? बहुत ही इंपॉर्टेंट बात। रिटर्न्स तो अलग बात है, लेकिन Fixed Deposit के जो रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको मिलता है उससे भी ज्यादा ये Dividend पर ईयर का। मतलब यार ये स्टॉक है कौन सा, आपके मन में होगा, जरा देखते हैं, समझते हैं। आज इस स्टॉक को आपके लिए लेके आए। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। टेक्निकल एनालिसिस अगर आप सीखना चाहते हो तो फिर आप मेंबरशिप ज्वाइन कीजिए, ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। और कोल इंडिया लिमिटेड ये स्टॉक है, कौन सा है? कोल इंडिया लिमिटेड। आप ये देखिए Dividend यील्ड 8.47%, जबरदस्त है कि नहीं है? मार्केट कैपिटलाइजेशन 90,000 करोड़। अगर कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी की बात की जाए तो हर सात रुपए पे आपको एक रुपए कमा के दे रहा है। तो पी रेशियो बहुत ही बेहतरीन, आपको लग रहा होगा अंडर वैल्यूड है ये, लग रहा है कि नहीं लग रहा? कंपनी के ऊपर उधार भी कम है if you compare this with market capitalisation. Earning per share देखिए बहुत ही बढ़िया है प्राइस के कंपैरिजन में, प्राइस 148 का। लेकिन ये स्टॉक मैं आपके लिए आज क्यों लेके आया हूं? प्रॉफिट ग्रोथ बहुत ही बढ़िया, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर है, अक्सर Dividend के लिए जाना जाने वाला ये स्टॉक कोल इंडिया लिमिटेड। जरा तसल्ली से देखिए, अगर मैं बात करूं यहाँ पे 2020 के नवंबर महीने में इस कंपनी ने आपको साढ़े सात रुपए का Dividend दिया था, फिर आपको पांच रुपए का Dividend और दे दिया। स्टॉक का प्राइस देखिए और रिटर्न देखिए Dividend का, मतलब जबरदस्त है कि नहीं है? पूरे स्टॉक कितना जबरदस्त ये दोनों का Dividend आप देख रहे हो, दोनों क्वार्टर में इसने Dividend दिया। उससे पहले का ये सब छोड़िए, उससे पहले का Dividend देखिए, बारह रुपए का Dividend, छह रुपए का Dividend. उससे पहले देखिए साढ़े सात, सोलह रुपए का Dividend, मतलब माला माल कर देता है। देखिए अठारह रुपए का, सत्ताईस रुपए का Dividend, Dividend से ही माला माल कर देता है ये मान के चले। अब आप सोच रहे होंगे यार ये कंपनी इतना Dividend देती क्यों है? ये इतना Dividend इसीलिए देती है कि सरकार इसकी प्रॉफिटेबिलिटी में से अच्छा खासा हिस्सा अपने जेब लगाती है, वो भी Dividend के रूप में। अगर आप यहाँ पे देखो प्रॉफिटेबिलिटी इस कंपनी की, पिछले साल, पिछले फाइनेंशियल ईयर में 16,000 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। तो वहां पे जो मेजर प्रमोटर इसका सरकार है, तो सरकार को अपने जेब में इस प्रॉफिट का एक बड़ा हिस्सा लेना होता है, इसीलिए कंपनी से वो Dividend लेती है। और अगर मैं छोटे निवेशकों की बात करूं तो ऑलमोस्ट 9 लाख के आसपास छोटे निवेशक भी यहाँ पे इन्वेस्टेड है। और इनकी होल्डिंग कितनी है, 21 करोड़ 59 लाख की होल्डिंग, जो 21 करोड़ 59 लाख शेयर्स छोटे निवेशकों के पास है जो 2 लाख से कम पैसा लगाते हैं। तो आप कह रहे होंगे रिटेल निवेशकों के लिए देखिए, अब इस स्टॉक में इंपॉर्टेंट पार्ट, आज ये स्टॉक आपके सामने क्यों आया है उसके पीछे काफी कुछ चीजें हैं, उनको समझने की कोशिश करेंगे। देखिए ये जैसे आईटीसी स्टॉक, कोल इंडिया स्टॉक, इनको अगर आप देखोगे तो ये बड़े नाम जरूर हैं, लेकिन इन स्टॉक में प्राइस का मूवमेंट बहुत कम होता है। कम से मेरा मतलब है, आप ये देखिए अब तक अगर मैं इस स्टॉक को देखूं तो कंप्लीट डाउन ट्रेंड में आपको देख रहा होगा। ये मंथली चार्ट है, 440 का पीक बनाया था 2016 में, उसके बाद आप देख लीजिए low, lower high, lower low, lower high और गिरता ये चला गया। देखिए गिरता चला गया, लोअर हाई लोअर लो की सीरीज चलती रही। अब आप सोच रहे होंगे यार ये फिर से कहीं फिर से ये लोअर हाई तो नहीं है, टूट के लोअर लो तो नहीं बना देगा। क्वेश्चंस आपके मन में जरूर होंगे, लेकिन इन क्वेश्चंस से पहले मैं आपको कुछ चीजें दिखाना चाहता हूं। आप जब देखिए ये यहाँ पे गिरावट आई तो ये लाल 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 कैंडल आपको देखने को मिल रही थी। जब वापस, यानी कि अगर ये इंपल्स है तो ये करेक्शन है, इस करेक्शन को देखोगे तो बहुत ही कम आपकी ब्लू कैंडल्स। फिर से जब इंपल्स बनी तो फिर से वही सिचुएशन, लाल कैंडल के वॉल्यूम को देखोगे कंपैरिजन टू द करेक्शन ज्यादा है, फिर धीरे धीरे वही सिचुएशन पॉजिटिव आई। लेकिन अभी पिछले कुछ टाइम की सिचुएशन इस फॉल के बाद अगर आप ओवरऑल देखो, अगर आप ओवरऑल देखो फॉल के बाद पिछले 5-7 महीनों की ये सिचुएशन देखिए, ये पिछले 4-5 महीने ये कैंडल, ये कैंडल, ये कैंडल, ये candle, in comparison to these moves ये वॉल्यूम बहुत ही खतरनाक आपको देखने को मिल रहा है। इसका मतलब ये स्टॉक गियर चेंज कर सकता है। अब ये गियर चेंज तो कर सकता है, तो भाई इस गियर चेंज को यहीं तक नहीं रुकना, छोटे टाइम फ्रेम पे जाके समझेंगे कि कैसे गियर ये चेंज हो सकते हैं। तो इस स्टॉक को अब धीरे धीरे आप देखिए, धीरे धीरे यहाँ पे एक पॉजिटिविटी में जो कि अब तक इन लेवल्स पे देखने को मिली थी 2018 के टाइम पे, वैसी ही सिचुएशन बनती हुई दिख रही है। बट अगर कंपेयर करो 2018 के टाइम पे वॉल्यूम, ये वॉल्यूम था और अभी के वॉल्यूम को देखिए, कोई बड़ा प्लेयर इसमें हाथ साफ कर रहा है, खास करके ये फरवरी के महीने में कोई बड़ा प्लेयर इसमें हाथ साफ कर रहा है और एक एक रेंज उस प्राइस की वो रखी रखे हुए हैं कि इस रेंज में, खास करके ये देखिए इस कैंडल का स्टार्टिंग एरिया 136 137 के आसपास, इस कैंडल का स्टार्टिंग एरिया आप देख रहे हो, जब ये बड़ी बड़ी कैंडल बनी है ना, इनमें देखिए तो इन रेंजेस में 140 136 के आसपास कोई बड़ा प्लेयर हाथ साफ कर रहा है, यानी कि कुछ ना कुछ स्टॉक में आने वाले महीनों में बड़ा हो सकता है। तो बड़ा होने के साथ साथ अगर मैं सिचुएशन देखूं तो एक करेक्शन चल रही है और बुलिश क्रॉस आने वाले टाइम पे बनेगा, तो उस बुलिश क्रॉस बनने के लिए भी इस स्टॉक को इस करेक्शन का रिजोल्यूशन होना बहुत इंपॉर्टेंट है। जब ये करेक्शन रिजॉल्व होगा तब बुलिश क्रॉस आपके सामने बनेगा, फिर आने वाले टाइम पे एक और करेक्शन आ सकती है। लेकिन 200 वीक्स का सिंपल मूविंग एवरेज 210 के आसपास है। तो ऐसा नहीं कि भाई कोल इंडिया धड़ल्ले से एकदम ऊपर पहुंच गया। आप देखिए इतने बड़े वॉल्यूम के साथ भी जो प्राइस में मूवमेंट हुआ वो कितना हुआ, ऑलमोस्ट बीस रुपए के आसपास का। तो ये बहुत ही कम मूव करते हैं। तो ऐसे शेयर्स में आप सोच रहे होंगे कैसे कमाया जाए, या तो फ्यूचर्स के थ्रू या फिर ऑप्शंस। अगर आपको लग रहा है चीज़ें आने वाले महीने में, एक महीने में, दो महीने में यहाँ पे ये करेक्शन रिजॉल्व हो जाएगा, तो ऑप्शंस जैसे कि मैं अभी दिखाता हूँ आपको, ये कोल इंडिया का 150 का स्ट्राइक प्राइस का कॉल ऑप्शन है। अभी का प्राइस यानी कि जून का है ये, जून एंड पे एक्सपायरी, और पाँच रुपये पच्चीस पैसे की है। और अगर देखा जाए तो फोर्टी टू हंड्रेड का इसका लॉट साइज है, यानी कि मान के चलिए कि टोटल अगर आप इसका प्राइस अभी देखोगे पाँच रुपये के आसपास का, तो बीस इक्कीस हज़ार का एक लॉट का कॉस्ट आपको पड़ जाता है। ठीक है, अब आप सोच रहे हो कि ये कोल इंडिया का स्टॉक, अगर मैं यहाँ पे डेली टाइम फ्रेम पे जाता हूँ तो देखिए, अगर आपको लगता है भाई कोल इंडिया का स्टॉक जो ये करेक्शन आई है, जैसे कि हमेशा एज यूजुअल ये रैली आई थी और रैली बढ़िया रैली थी, ये रैली देखिए बहुत ही बेहतरीन रैली मैं कहूँगा इसको। और आप देख सकते हो किस तरीके से ये रैली आई। मेजर जो जंप आया वो वही 136 के आसपास के एरिया से। तो देखिए बड़ा वॉल्यूम, इस बड़े वॉल्यूम के बाद जब भाई इतनी बड़ी रैली आई, 124 से सीधे 158 पे इसको लेके गई है, तो भाई बड़ी रैली के बाद बड़ी करेक्शन भी बनती है, बड़ी करेक्शन आई है और ये बुलिश क्रॉस के बाद की ये करेक्शन है। तो आपको लगता है अगर ये करेक्शन रिजॉल्व हो रहा है तो यानी कि नियरेस्ट प्राइस 150 का कॉल ऑप्शन आप यहाँ पे बाय करते हो मान लो, और जून के एंड एंड तक अगर ये स्टॉक यहाँ से तेजी से भागता है, अगर ये स्टॉक यहाँ से तेजी से भागता है 160 170 के आसपास जाता है, तो सोचिए कितना कॉल ऑप्शन पे अगर पाँच रुपए का आपका अभी लॉट का साइज आपका क्या कहते हैं प्राइस है, और पाँच रुपए का है मात्र देखिए, और बीस हज़ार का आपका ओवरऑल बीस से इक्कीस हज़ार की कॉस्टिंग पड़ती है। तो आप सोचिए कितना रिस्क, आपने कहा भाई हम ज़्यादा रिस्क नहीं ले सकते, जब हमारा 144 का प्राइस टूट जाएगा तो हम जो है वो निकल जाएंगे कॉल ऑप्शन से, इतना ही रिस्क लेंगे। सोचो इस बात को, आप निकल जाएंगे क्योंकि रिस्क भाई ज़्यादा रिस्क नहीं लेना, आपका रिस्क हमेशा लिमिटेड होना चाहिए। और यहाँ से जब इस रैली के बाद इस करेक्शन को आप देख रहे हो और 150 के टारगेट यहाँ से सोच रहे हो कि भाई ये धमाका होगा, तो ये बड़ा धमाका यहाँ पे हो सकता है। और उसके बाद आपकी जो अर्निंग होगी वो मल्टीपल ऑफ 4200, यानी कि 150 से एक रुपये ऊपर, दो रुपये ऊपर जाते जाते जितना ऊपर जाएगा आप कहोगे वाह ये तो मज़ा आने लग गया। तो इस तरीके से, क्योंकि इनमें प्राइस का मूवमेंट कम होता है, और ये मान के चलिए अगर 160 पैंसठ तक भी जाता है तो आपके उसी 20,000 के हिसाब से ही आप अच्छा खासा मुनाफा यहाँ पे कमा लोगे। तो देखेंगे, इसको ट्रैक करेंगे आने वाले टाइम पर, लेकिन रिस्क मैनेजमेंट सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट ये हमारा स्टॉप लॉस इस रेंज में बनता हुआ दिखता है। और ये एरिया जो है, और आने वाले टाइम पे जैसी सिचुएशन आए तो यहाँ पे जैसे इस लेवल पे गया फिर करेक्शन आ सकता है, करेक्शन रिजोल्यूशन, फिर जुलाई सीरीज में हमें मौका मिल सकता है, इसमें किस तरीके से सिचुएशन बनती है। तो कोल इंडिया का शेयर मैं आपको इसीलिए लेके आया, और साथ के साथ इसके ऑप्शन 150 कॉल ऑप्शन जून का, क्योंकि नियरेस्ट अभी 147 148 के प्राइस के आसपास ये चल रहा है और पाँच रुपए के आसपास का इसका प्राइस है। आज की डेट में भी देखिए अच्छी खासी बाइंग यहाँ पे देखने को मिली थी नौ पंद्रह के आसपास। आप देखिए सीधे ऐसा उछला फोर पॉइंट एट वन के प्राइस से और सिक्स पॉइंट सिक्स जीरो के प्राइस के आसपास, यानी कि अगर किसी ने एक लॉट यहाँ पे उठाया तो, तो ऑलमोस्ट पाँच पाँच हज़ार छः हज़ार पंद्रह मैं कहूँगा एक घंटे डेढ़ घंटे के अंदर अच्छा खासा यहाँ पे बना। तो ये सारी चीज़ें, बट रिस्क मैनेजमेंट सबसे पहली प्रायोरिटी याद रखें। और ये कोल इंडिया का शेयर था और इसीलिए मैं आपके लिए लेके आया था कि डेली पे करेक्शन जो चल रही है वो कभी भी रिजॉल्व हो सकती है कम से कम रिस्क के साथ। और फिलहाल वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं करो जल्दी सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। And thank you, thank you for watching the video.